उदयपुर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। जलदाय विभाग की जयसमंद पाइपलाइन शुक्रवार शाम छह बजे पानी के प्रेशर के बीच एकाएक फट गई। तीतरड़ी से पहले गातोलजी मंदिर के समीप लाइन में पड़ी दरार से करीब पाँच लाख लीटर पानी व्यर्थ बह गया। सूचना के बाद विभाग के जिम्मेदारों ने मोर्चा संभाला और जयसमंद से सप्लाई बंद करवाई। इस बीच सड़क पर बहते पानी से एक बार यातायात भी बाधित हो गया। विभाग के कार्मिक देर रात तक लाइन को दुरुस्त करने में जुटे रहे। उदयपुर शहर से सटे रामा ग्राम पंचायत में वन विभाग द्वारा ग्रामीणों को नोटिस देने के मामले में आज ग्राम पंचायत रामा के ग्रामीणों ने जिला कलेक्ट्री के बाहर प्रदर्शन किया और जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। गांव की सरपंच लक्ष्मीबाई ने बताया कि राम ग्राम पंचायत के राजस्व ग्राम पराया की भागल में वन विभाग द्वारा अवैध नोटिस दिए गए हैं। जिन जमीनों पर नोटिस दिए गए हैं वे जमीनें डेढ़ सौ वर्षों से खातेदारी भूमि की है, लेकिन वन विभाग द्वारा उन्हें नोटिस देकर परेशान किया जा रहा है, जबकि पेनल्टी शुदा जमीनें पहले ही वन विभाग द्वारा ले ली गई है और अब पूरी जमीनों पर वन विभाग अपना हक जता रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि वह करीब 150 वर्षों से यहां पर खेती कर रहे हैं और वन विभाग ने नोटिस उनके पुरखों के नाम से दिए नोटिस में बताया गया है कि खातेदार सिर्फ जमीन पर खेती कर सकते हैं, लेकिन वे वहां पर किसी प्रकार का निर्माण नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि खातेदारी जमीनों का संपूर्ण हक और अधिकार होने दिया जाए और भविष्य में खातेदारी जमीनों पर किसी प्रकार की वन विभाग का दखल न हो, अन्यथा ग्रामीणों को उग्र आंदोलन करना पड़ेगा। मुख्यमंत्री रोजगार उत्सव माइनस दो हज़ार चौबीस का जिला स्तरीय कार्यक्रम नगर निगम के मोहल्ला सुखाड़िया रंगमंच पर जिला कलेक्टर अरविंद पोसवाल की अध्यक्षता में शुरू हुआ। कार्यक्रम में 800 से अधिक नवनियुक्त राज्य कर्मचारियों का अभिनंदन किया गया। सुखाड़िया रंगमंच पर जयपुर में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया गया। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने वर्चुअल संबोधन किया, साथ ही नवनियुक्त कार्मिकों से संवाद भी किया। इस दौरान शहर विधायक ताराचंद जैन, ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीना, एडीएम प्रशासन दीपेंद्र सिंह राठौर, संभागीय श्रम आयुक्त संकेत मोदी, भाजपा शहर जिला अध्यक्ष रविंद्र श्रीमाली सहित विभागीय अधिकारी एवं नवनियुक्त कार्मिक मौजूद रहे। मावली के पूर्व विधायक धर्मनारायण जोशी द्वारा मावली डाक बंगले के पास निर्माण की गई अवैध दुकानों का मामला लगातार उठाए जाने, धरना देने व वाद दायर करने की चेतावनी के बाद आज आखिरकार प्रशासन जागा और प्रशासनिक अमले ने मौके पर पहुंचकर निर्माण रुकवाया और कब्जाधारक को वहां अकृषक गतिविधियां व निर्माण न करने के लिए पाबंद किया। गत 19 जून को पूर्व विधायक जोशी ने जिला कलेक्टर को स्मरण पत्र लिखकर मावली में डाक बंगले के पास नाथद्वारा रोड पर दुकानों के अवैध निर्माण के विषय में प्रशासन द्वारा कार्यवाही न करने पर सक्षम न्यायालय में वाद संस्थित करने की चेतावनी दी थी।
जोशी ने पत्र में लिखा था कि इन दुकानों के अवैध निर्माण के संबंध में उन्होंने जिला कलेक्टर को चार पत्र क्रमशः तेरह जून तेईस, बारह सितंबर तेईस, तेरह जनवरी चौबीस व पंद्रह मई को प्रेषित किए। इन पत्रों के बाद कुछ समय काम बंद रहा और फिर निर्माण होने लगा। प्रशासन व विभागीय लोगों की मिलीभगत व प्रश्रय के कारण अतिक्रमण व अवैध निर्माणकर्ताओं को प्रोत्साहन मिला हुआ है। जोशी ने कहा है कि उक्त भूमि के दस्तावेजों खसरा नंबर में हेरफेर कर रजिस्ट्री व नामांतरण तैयार किए हैं, जो पृथक जांच का विषय है। उन्होंने कहा कि उन्होंने विधानसभा में भी इस विषय को ध्यानाकर्षण व विशेष उल्लेख प्रस्ताव के द्वारा रखा था, लेकिन प्रशासनिक शिथिलता से मामले के संज्ञान में देरी हुई, लेकिन अब प्रशासन ने पहल की है। इस मामले की जांच हो और दोषियों के विरुद्ध कार्यवाही हो। ब्रह्मपोल दरवाजे के बाहर तालाब पेटे में पड़ी पीने के पानी की लाइन लीकेज होने से हजारों लीटर पानी की बर्बादी हो रही थी, जिसे रोकने के लिए जिलाधीश को पत्र भेजा तथा एससी मोहन मीना के अधिकारी को बताया, तब जाकर ब्रह्मपोल क्षेत्र में पीने के पानी की फिजूल बर्बादी रोकने के लिए प्रयास किया गया। यातायात प्रशासन की ओर से शहर में कई स्थानों पर नो पार्किंग जोन बनाए। जानकारी के अनुसार अंदरूनी शहर में कई स्थानों पर अव्यवस्थित पार्किंग से सड़क मार्ग पर बार बार जाम लगने की स्थिति बन जाती थी। इसे देखते हुए यातायात प्रशासन की ओर से यातायात के बढ़ते हुए दबाव को कम करने के लिए यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया व कई स्थानों पर नो पार्किंग जोन व एक तरफा यातायात व्यवस्था की गई है। इसी कड़ी में शहर के अंबामाता मंदिर के बाहर चौक में लेक सिटी भ्रमण पर आने वाले सैलानियों के वाहनों की पार्किंग होने लगी। इस पर मंदिर में दर्शन को आने वाले दर्शनार्थियों के वाहनों को रखने की समस्या खड़ी हो गई। क्षेत्रीय लोगों ने इसकी शिकायत प्रशासन की। उच्च अधिकारियों ने शिकायत के बाद प्रशासन की ओर से अंबामाता मंदिर चौक से चांदपोल की ओर जाने वाली सड़क पर नो पार्किंग जोन व एक तरफा यातायात के बोर्ड लगाए, ताकि मंदिर दर्शनार्थ को आने वाले भक्तों के वाहनों की पार्किंग की सुविधा हो। इसी क्रम में पिछोला झील के गंगौर घाट के त्रिपोलिया दरवाजे के बाहर बड़ी संख्या में दो पहिया वाहनों की अव्यवस्थित पार्किंग से लोगों को खासी परेशानी हो रही थी। प्रशासन की ओर से त्रिपोलिया के बाहर नो पार्किंग का बोर्ड लगा दिया। एवं घंटाघर पुलिस प्रशासन की ओर से शनिवार को क्षेत्र असामाजिक तत्वों व लपकों पर कड़ी नजर रखने के लिए में क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे लगाने की तैयारी शुरू कर दी। इसके पूर्व अंदरूनी शहर के बड़ा घंटाघर से मोती चौहटा सड़क मार्ग पर सड़क के बीच बड़ी संख्या में दो पहिया वाहनों की पार्किंग हुआ करती थी। दो पहिया वाहनों अव्यवस्थित पार्किंग से इस सड़क मार्ग पर बार बार जाम लगने की शिकायत मिलती रही। इसे देखते हुए यातायात प्रशासन ने विगत दिनों इस स्थान पर नो पार्किंग जोन का बोर्ड लगाकर दोपहिया वाहनों की पार्किंग पर पूर्णतया प्रतिबंध लगा दिया। वर्तमान में इस स्थान पर सात ऑटो रिक्शा खड़े करने की स्वीकृति है।
झीलों की नगरी के झीलों का कोई धनी धुरी नजर नहीं आता है। उदयपुर शहर देश विदेश में झीलों की नगरी के नाम से मशहूर है। उदयपुर में बड़ी संख्या में देसी विदेशी मेहमानों के समूह घूमने के लिए आते रहते हैं, तो कहीं बॉलीवुड की नामी हस्तियों के शादी विवाह के आयोजन के लिए भी उदयपुर का नाम जाना जाता है। बॉलीवुड की स्टार फिल्मों की शूटिंग अक्सर उदयपुर शहर व स्टार होटलों एवं अरावली पर्वत श्रृंखला की वादियों में फिल्मी शूटिंग की जाती है। झीलों की नगरी के झीलों के लिए झील प्राधिकरण की ओर से प्रतिवर्ष एक बड़ी राशि देने का प्रावधान बना हुआ है। उस राशि से झीलों का रखरखाव किया जा सके। प्रशासन की ओर से फतेहसागर झील, पिछोला झील, कुम्हारिया तालाब आदि झीलों में श्रमिकों की टीमें एवं डीवीडी मशीन के द्वारा प्रतिदिन जलीय घास व जलकुंभी एवं झील के पानी से गंदगी बाहर निकल जाती है। इसी कड़ी में पर्यटन स्थलों में शुमार दूधतलाई झील उपेक्षित नजर आती है। झील के वन हनुमान मंदिर छोर से पर्यटन पुलिस के केबिन तक झील के पानी पर जलीय घास की चादर बिछी हुई नजर आती है।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नवज्योति। दैनिक नवज्योति के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।